तो मुख परिक्षा उत्तल लेखन को लेकर के लगातार आप लोगों के साथ मैं बना रहता हूँ और मेन संसर रेटिंग आप लोगों की मैं ब्यापक किस तर पर करवाता हूँ तो सबसे पहले आज मैं आप लोगों को एक ब्यापक जानकरी दे रहा हूँ जितने भी छात्र IES और PCS एक्जाम की त्यारी कर रहे हैं आप सभी के लिए समान अध्यन की मुख परिक्षा उत्तल लेखन की एक स्रंखला प्रारम कर रहा हूँ मैं आजाद IES Academy के अप्लिकेशन पर आजाद IES Academy के समंच पर है तो देखे उत्तल लेखन में एक आपका समान अध्यन का प्रिश्ण पत्र है जिसमें आपके सारे टॉपिक हैं आपको पता हैं क्या-क्या टॉपिक हैं आपके जनलिस्ट्री के पेपर पे आपका इतिहास है भु प्रक्षा की विशेवस्तू है और साथ ही आपका निबंद की विशेवस्तू है इथिक्स की विशेवस्तू है और अन कई सारे टॉपिक हैं जो की आपसे पूछे जाते हैं तो जितने भी छात्र हमाई साथ तैयारी कर रहे हैं मैं एक बार सभी का यहाँ पे लिख देता आप सभी को उत्तालेखन करना है मेरे साथ सब्ता में एक दिन एक प्रश्न ही आपको मिलेगा मलब एक सब्ता में एक प्रश्न मिलेगा आपको और कहां पे आप सम्मिट करेंगे, क्या तरीका होगा, कैसे आप जुडेंगे अभी सब कुछ आपको जानकारी दे रहा हूँ तो IS का एक्जाम जिन बच्चों को है UPPSC का एक्जाम है जितने बच्चों का BPSC का एक्जाम है जितने बच्चों का ये GS वाला स्रेक्सान है देखिए और जो PSC वाले बच्चे हैं आप लोग का स्टेट वाईज में वो अलग से अंसर रेटिंग कराऊंगा ये आपकी है जनरल स्टेडिस समान ध्यन के चार प्रशन पत्र जो IS UPPCS और अन्नी स्टेट में कहीं के पर दो दो पेपर होते हैं ठीक है इसके अलावा MPPSC का है MPPSC में भी answer rating जो है काफी question अलग अलग तरीके से आते हैं लग उत्तरी question भी पूछे जाते हैं और दीर उत्तरी question भी पूछे जाते हैं ठीक है वर लाइनर भी पूछे जाते हैं वहाँ पर तो MPPSC हो गया आपका CGPSC CGPSC, JPSC RAS का exam है आपका IS का exam, UPPSC का exam, BPSC, MPPSC, CGPSC, JPSC, RAS ठीक है और इसके अलावा जो हर्याणा Public Service Commission के बच्चे हैं आप सभी भी जुड़ जाइएगा यह जितने भी बच्चे हैं ठीक है इसमें ओ सकता है मैं एक दो भूल रहा हूँ संभाता UKPSC है UKPSC है ठीक है जितने भी हिंदी भासी स्टेट PCS, IS और स्टेट PCS है इन सभी के बच्चे जिसमें subject मैं कबर करूँगा आपकी main sensor writing में मैं subject क्या क्या कबर करने वाला हूँ और इसमें बहुत फांदार question अब ले करके आऊँगा जो आपके सीधे संभावना रहेगी current से जोड़ करके उन questions को मैं स्वयम बनाऊँगा main sensor writing इनका answer भी बताऊँगा मैं और कैसे करना है क्या method होगा पहले थोड़ा से इसको एक बार समझ लीजे आप तो main sensor writing में लगातार आप लोग की करवाता रह रहा हूँ है ना लगातार आपको main sensor writing को लेके मांग दरसित करता रह रहा हूँ अब फिर से मुख परिक्षा उत्तर लेकान ये सब्ता में एक दिन की class होगी आपकी एक दिन की class कैसे होगी मतलब इसका जो question है आपका ये जो question आपको मिलेगा ये question आपकी देखो मैं साथ के साथ दिन आपकी copy नहीं check कर सकता हूँ लेकिन सब्ता में एक दिन आपकी copy चेक कर सकता हूँ और उस पे मैं आपको feedback दे सकता हूँ ये काम में बहुत अच्छे से कर सकता हूँ तो उसी direction पे मैं काम करूँगा main sensor rating आपका सब्ता में एक दिन आपको question मिलेगा कहां मिलेगा question आजाद IAS Academy के app में question मिलेगा अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि आजाद IAS Academy के app में आपको question किस तरीके से मिलेगा तो तो आप लोगों को आजाद EAS Academy के अप्लिकेशन पे एक कोश्चन मिलेगा अभी सभी चात मेरे साथ करेंगे एकारे सबसे पहले आप लोग के पास एप होना चाहिए आजाद EAS Academy का Google Play Store पे भी है Play Store पे है आपका और साथ ही Play Store से आप इसे डाउनलोड कर लेंगे जो बच्चे Apple का phone यूज कर रहे है iOS को device यूज कर रहे है iOS वाले सभी बच्चों के लिए हमने एक application मनवाया है उसका नाम है My Institute My Institute iOS वाले जितने बच्चे हैं आप लोग My Institute अप डाउनलोड करेंगे और वहाँ पे ORG code मांगेगा आप से ORG code में आजाद IA डालेंगे आप आजाद IA तो आजाद IA और अपना मोबाइल नमबर आपको आजाद IA Academy लोग इन हो जाएगा उसमें ठीक है आजाद IA और आपका मोबाइल नमबर और आजाद IA Academy का एप आपको ये Google Play Store पे Android device के लिए मिल जाएगा बाकी website में भी आपको ये पूरा का पूरा website में भी login हो जाएगा तो जितने बच्चे IA और state pieces के आप सभी का मुख परिक्षा उत्ता लेखन के लिए आपको आजाद IA Academy का app download करना है और यहाँ पे आपको batch code यूज करना है IAS means IAS means ये आपका batch code है कोई gap मत रखिएगा ये आपका batch code है अब दिखें batch code कैसे यूज करोगे थोड़ा समय आपको जनकरी देता हूँ ये आपका application है ठीक है आजाद IA Academy का application है मैं आपको सब कुछ practically दिखाऊंगा ये आप लोग का application है आप देख रहें blue color की screen है इसकी landing screen है यहाँ पे आएंगे ये home page है आपका home page के just bugle पे यहाँ पर आप देखेंगे तो नीचे के तरफ आप पाएंगे यहाँ पर है आपका home page के bugle में batch वाला section मैं इसकी थोड़ा सा screen की lighting हाँ lighting बढ़ा देता हूँ यहाँ पर दीखें batch वाला section है तो batch पे हम click करते है batch पे click करेंगे तो यहाँ पर plus का नीचे option आएगा आपको plus का option आएगा तो यहाँ पर batch code मांगेगा ठीक है plus का option batch वाले section पर जाईएगा यह निसूलक batch है जो निसूलक batch हूँ है यह पेडर नहीं है free है free of cast है ठीक है यह answer rating free of cast है और आप सभी के लिए हमेशा रहेगी है ठीक है यहाँ पर काफी बड़ी संख्यम बच्चे जुड़े भी है तो इसमें करना क्या भी दिखा रहा हूँ आज question आ गया है और इस question को आपको लिखना है मैं आप सभी को इसका answer भी बताऊंगा मतलब इस पे proper क्या आपको topic लिखने चाहिए कैसे इसको think करना है कैसे इसको सोचना है यह सारी चीजे रहेंगे तो आपको करना कुछ नहीं है यह आपका यहाँ पे जाना है प्लस वाल बैच वाले सक्षन में जाएंगे और यहाँ पे आपको एक निसुल्क बैच कोड़ दे रहा हूँ है IAS means ठीक है कोई gap मत रखेगा फिर देखे IAS means सभी लोग यह कर लिजे काम अभी ठीक है IAS means IAS MAINS कोई gap मत रखेगा एक request send कर दीजे जैसे ही आप request send करेंगे हमारे पास request आ जाएगी आप लोग की मैं आपको दिखा देता हूँ request आने के बाद आपको within 24 hour के अंदर अंदर इस batch से जोड दिया जाएगा अब जो बच्चे जुडेंगे उनको question कैसे मिलेंगे और आप question भेज सकते हैं आपको बकाइदा answer copy check होगी आपको message भी आएगा ये देखे एक काफी बच्चों ने request भेजी है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ये देखे इतने बच्चों ने request भेजी है तो इनको सबको हमने accept कर लिया सारे बच्चे जुडगे उस बच्च में जितने लोग ने अभी भेजा था सबको मैंने जोड़ दिया आप लोग भी भेज देंगे अभी तो अभी आपको जोड़ दूँगे निसुल्क है प्रियोपकास्ट है आजाद है येस academy का application आप लोग के पास होना चाहिए सबी बच्चों के पास आप देखो यहाँ पर आपको question कैसे मिलेगा और question को भेजेंगे कैसे लिखेंगे कैसे लिखने का तरीका वही है यहाँ पर जब आप main sensor rating का इस तरीके से आपको batch मिल जाएगा यह देखें ऊपर ही assignment का section है assignment में जाएगे आपको एक question दिख जाएगा question है COVID-19 महामारी ने भारत में वर्ग असमानतयों गरीबी को गती दे दी यह question है पूरा question यह है COVID-19 महामारी ने भारत में वर्ग असमानतयों गरीबी को गती दे दी ठीक है टिपडी करिए चर्चा करिए जो कुछ भी है आप इस पे लिख सकते हैं और 150 सब्दों में 10 नंबर पे लिखना है अब जब आप इसको करेंगे क्या आपने घर पे बैठी है अराम से बैठने के बाद pin कागज लीजे white seat लीजे white seat लेने के बाद उस पे लिखना चालू करिए और जब आप लिखना चालू करेंगे तो लिखने के बाद उसका जब अंसर आप लिख ले जो भी question यहां पर दिया है यहीं पर देखे add answer का option आ रहा है assignment पे ही आपको नीचे add answer का option आ रहा है यहां पर देख रहे है add answer तो मैंने यहां पर add answer किया अब देखो आप इसका answer wise note के through भी दे सकते हो बोल के भी दे सकते हो अपना wise note भी छोड़ना चाहो तो wise note भी छोड़ सकते हो आप wise note दे सकते हो डाकुमेंट भी भेश सकते हो यह पीडियाफ है आपने बनाया है तो पीडियाफ भेश सकते हो और यह दिया अपने इमेज है आप मलब जिसे आपने कुश्चन लिखा और लिखने बाद उसकी फोटो खीच ली तो फोटो खीचने के बाद उसको भी आप भेश सकते हो ठीक है आपके पास भी message जाएगा इस तरीके से आपका assignment आपका submitted हो गया तो ये आपका एक बहुत बड़ा मनलब देखे बहुत अच्छा आपके लिए feature ये है और इससे हम main sensor rating proper track कर पाएंगे आपकी आप लोगों को कुछ नहीं करना आजाद IAS Academy का application download करना है एक question को आपको multiple time लिखना है मतलब कि कम से कम दो बार तीन बार चार बार लिखे और multiple time आप इसमें submit भी कर सकते हैं लेकिन इसमें time period रहेगा उस time period के अंदर अंदर है नहीं एक सबता के अंदर अंदर ही आपको question का answer बेजना पड़ेगा इसके बाद आप नहीं भेज पाएंगे मतलब इसके बाद आपको deadline हो जाएगी कि उसके बाद आप किसी का answer नहीं भेज पाएंगे तो यह आप लोग की जिम्मेदारी है आप सभी को सभी बच्चों को ये कारे कर लेना है सभी मित्रों को बता देना है ताकि main sensor writing हमारी अब अच्छे से हो सके यह आप ए continuous करेंगे और अभी तक में इसमें काफी बड़ी संख्या में छात्र जुड़ चुके हैं आप जैसी इस बैस से जुड़ेंगे आपको एक chat section भी मिल जाएगा जैसे whatsapp और तो आप group study भी कर पाएंगे सारी चीज़े आप लोग के लिए आप उपलब दे रहेंगे ठीक है clear है सबसे पहले तो ये मुझे आप लोग को जनकरी देनी थी तो main sensor rating के लिए हमारा IES और state PCS का main sensor rating भी अब हम चालू कर रहें साथ में सब्ता हमें एक दिन आपका आजाद IES Academy के platform पे रहेगा question आपको automatic आपके mobile पे आ जाए करेगा जब question मैं यहां से भेजूँगा आपको message आ जाएगा message आ जाएगा या फिर आपको पता चल जाएगा एक बार check करते रहेगा हर सब्ता आपको Monday को साम तक आपके पास question आ जाएगा और मैं आपको हर Monday आ करके question को discuss भी करूँगा कि भाई पिछले session में मैंने कौन सा question दिया था अब जैसे जो question आपका आया है इस question को आप लोगों को लिखना है और लिख करके submit कर देना है निर्धारी समय वधी पर समय भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा हर question का जैसे यह question आपका जो मैंने भेजा है यह आपको यहाँ पर देखे date लिख हुई है 30 अगस्त के अंदर अंदर आपको इसको लिखके भ लिख रहे होंगे तो आपको call भी जा सकता है संस्ता से यदि आप बहुत अच्छा लिख रहे होंगे तो आपको संस्तान के थुरू call भी किया जाएगा आपको उससे एक track हो जाएगा बच्चों का तो यह main संसा rating को लेकर के आप लोगों के साथ काम किया जाएगा proper सबता हम एक question कम से कम अभी आप लिखना सुरू करिए बाद में गती बढ़ाई जाएगी जो बच्चे जादा बेहतर लिख पाएंगे जादा अच्छा लिखेंगे performance अच्छा होगा तो उनके लिए हम कुछ भी से इस प्रावधान भी करेंगे वह उनके लिए special badge भी create करूँगा ठी लिए निशुल्क है ठीक है चलिए तो ये बात हो गई आपके मुख परिक्षा उत्ता लेखन के समान अध्यन के segment की समान अध्यन के segment की समान अध्यन का स्यक्सन यहाँ पर चलता रहेगा शमान अध्यन एक बड़ी विसेवस्तू है और मेरा काम है कि मैं बस आपको ये skill हैंगे फिर मुझे जूरत नहीं पड़ेगी कि आपको बार-बार में कोई भी चीज सिखाऊंगा एक बार-बार सिखाना है एक बार में आपका काम हो जाएगा पूरा clear है सभी को ठीक है तो ये आपको ध्यान रखना है main sensor writing को लेकर के आप सभी को